नम्मर वन चानल के नम्मर वन शो साज़िश में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला साज़िश में आज बात इसराइल को लगे एक बहुत बड़े जटके की करते हैं इरान के एक बड़े हत्यार ने इसराइल के युद्ध में एंट्री माली है नेतन याहू को इस हैत्यार के बारे में जब से पता चला है उनकी नहीं पूरे इसराइली सेना की नीद उड़ गई है अब डर है कि इरान ने अगर युद्ध में एंट्री कर ली तो इसराइल कुद को कैसे बचाएगा इसराइल को एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, दस बीस नहीं, सौ दो सो नहीं, बलकि 358 मौत देना चाहता है इरान इसराइल के सामने इतने दुश्मन खड़े हो गए हैं कि उसे 358 मौत देना चाहते हैं इसराइल ने घाज़ा पर जितने बम गिराएं हैं, उसका बदला 358 मौत से लेना चाहते हैं 358 मौत के क्या माइने हैं? 358 मौत का खौफ कितना जादा है? यह इस सुथ इसराइल के चारों तरफ यमराज बन कर मंदरा रहा है यहां हिजबुल्ला भी है, इरान भी है, खूथी भी है और अब इराग का वो मिलीशिया भी है जिसने अमेरिका का जीना मुश्किल कर दिया है आखिर 358 मौत है क्या? और इसराइल क्यूं इस से घबराया हुआ है? क्योंकि यह एक ऐसा हथियार है जो इरान से निकल कर अब हिजबुल्ला के पास पहुँच गया है खूथी इसे लगातार फायर कर रहा है 358 मौत की मिस्टरी अब खुल कर सामने आ गई है इसी मिसाइल से या कहें ड्रोन से हिजबुल्ला ने इसराइल के बहुत बड़े सीक्रेट एजेंट को मार गिराया है हिजबुल्ला के महसचे हो हसन नसरल्ला ने कहा था कि वो इसराइल के खिलाफ उनका हर विकल्ब तयार है और इसी का हिस्सा है 358 मौत ये है जमीन से आस्मानी टार्गेट्स को खत्म करने वाली 358 मिसाइल और ये बाट रही है 358 मौत हिजबुल्ला ने इसी मनराने वाली मिसाइल से इसराइल के बहुत ही खास ड्रोन हरमेज को मार गिराया हरमेज 450 इसराइल का बहुत ही भरुसेमन ड्रोन है जिससे एंटी टैंक मिसाइल फायर की जाती है जब ये ड्रोन लेबनन के आस्मान में पहुचा तो हिजबुल्ला ने उस पर 358 मौत माटने वाली मिसाइल फायर की और देखिए क्या नतीजा निकला ये इरान का वो हर्फन मौला हत्यार है जिसे ड्रोन भी कहा जाता है ये इरान की मिसाइल भी है जो इरान की ड्रोन टेक्नलोची को मौत बरसाने वाली सबसे नई तकनीक साबित कर रही है इरान सेनेक ले 358 मौत इसरेल के खुफिया मिशन को दुआ दुआ कर रही है ये मिसाइल भी है और ड्रोन भी ये कैसे अपने टार्गेट को खत्म करती है इसकी तकनीक की बहुत बारीक बातें समझ लीजे 358 नाम की ये मिसाइल एक ड्रोन की तरह काम करती है जो फ़ायर करने के बाद आस्मान में आठ नंबर के आकार की तरह गश्ट लगाते रहती है और जैसे टार्गेट इसकी ज़त में आता है ये उससे जाकर टकरा जाती है 358 मिसाइल में आगे की तरफ लगा इन्फरा रेड सेंसर इसे टार्गेट की भनक देता है और फिर ये अपने निशाने की तरफ बढ़ जाती है ये एक ड्रोन से तेज रफतार से चलती है जबकि एक मिसाइल के मुकाबले में इसकी स्पीड कम होती है अमेरिका से लेकर यूरोप तक इसी मिसाइल की बात कर रहा है इसराइल में भी यही मिसाइल चर्चा में है हिजबुल्ला ने जब से इसराइल का ड्रोन मार गिराया है तब से लेबनान के आस्मान में चिंगारी की नई शुरुआत हुई है जो इस जंग के दाइरे को और बढ़ा सकती है इस बीच इरान से एक नई तस्वीर वारल हो रही है यह है इरान के सुप्रीम लीडर अली खाम नहीं की जो इरान के घाजा नाम के ड्रोन को देखने पहुंचे है इस ड्रोन को इरान का सबसे पाउरफुल लीडर क्यों देख रहा है इस वक्त पूरी दुनिया में इसके मतलब निकाले जा रहे है इरान ने घाजा नाम का जो ड्रोन बनाया है यह 2000 किलोमेटर के दाइरे में उपरेट कर सकता है यह 35 घंटे तक 300 किलोमेटर प्रती घंटे के रफ़तार से ओडान भर सकता है 35,000 फीट के उचाई तक ओड़ सकता है और सबसे खदरनाक बाद यह 13 मिसाइल लेकर ओड़ सकता है ठीक ऐसे ही अपने हथियार इरान ने रूस को भी दिखाये थे जब 19 सितंबर को रूस के रक्षा मंतरी सरगेई शोईगू ने इरान का दोरा किया था यह दोरा बहुत सीक्रेट रखा गया हलाकि जो दस्वीरी सामने आए उसमें यह साफ हो गया कि सरगेई शोईगू इरान की खास-खास मिसाइल देखने तेहरान आए इरान ने उनके सामने अपने एक-एक हथियार की डीटेल रखी इसमें ड्रोन भी थे और बलेस्टिक मिसाइल भी ठीक वैसे हथियार जो रूस को यह उक्रेन में लड़ने के लिए चाहिए इरान के एरोस्पेस फूर्स के कमांडर ब्रिगेडिया जनरल आमर अली हाजी जादे साथ-साथ थे और वो बता रहे थे कि रूस को क्या लेना चाहिए किस हथियार से उनकी जरूरत पूरी हो सकती है तब शोईगो ने 358 नाम के इस मिसाइल में बहुत दिल्चस्पी दिखाई और इरान के अफसरों ने भी बताया कि इस हथियार से वो यह उक्रेन के ड्रोन और प्रूज मिसाइल को खत्म कर सकते हैं ऐसा हथिया जिसमें पोतिन को भी दिल्चस्पी है वो बहुत बड़ा कहर बरपा सकता है इसमें कोई शक नहीं 358 की रेंज अब इरान से लेकर योक्रेन और योक्रेन से लेकर इस्रेल तक हो गई है ये बात साफ है कि 358 मौत वाकई इस्रेल में मौत माटने के लिए तैयार की गई है जब से इरान की मिसाइल का खत्रा बढ़ा है तब से इसराइल की ड्रोन एक्टिविटी कम हो गई है जाहिर है कि नेतनियाहू अब ये जानते हैं कि अगर हिजबुल्ला को रोकना है तो सिर्फ ड्रोन से काम नहीं चलेगा क्योंकि लेबनान के आस्मान में 358 वाली मौत मनरा रही है इस वत पश्यमेश्या में युद्ध की जो आग लगी हुई है घाजा पर बंबारी के बीच हमास और इसरेल के बीच जिस तरह की टक्कर हो रही है उसमें अब नया खत्रा इसरेल और लेबनान का बॉर्डर भी है यहां भड़के शोले अब युद्ध की इस आग को दस गुना भड़का सकते हैं और अब दुनिया में सिर्फ चार लोग इसे कंट्रोल कर सकते हैं पहले हैं इसरेल के प्रधान मंत्री बेनमीन नितनियाहू दूसरे हैं एरान के रजशबदी अबराहिम रईसी तीसरे हैं अमेरिका के रजशबदी जो बाइडन और चौते हैं यौरप से लेकर अमेरिका तक सबको हिला देने वाले रूस के राशवदी व्लादेमिर पोटेंट लेकिन इस वक्त सबसे जादा एक्टिव एरान है एरान ने हेजबॉल्ला और यमन के हुथी विद्रोयों तक इतने हथियार पहुचा दिये हैं कि अगर इस्राइल ने घासा पर बंबारी नहीं रोकी तो हेजबॉल्ला और हुथी दोनों इस्राइल पर बंब बन कर फड़ सकते हैं ये बाद नितन्याहु भी जानते हैं इस वक्त लेबनन और इस्राइल के मौत वाले बॉर्डर पर हेजबॉल्ला का पूरा कंट्रोल है हेजबॉल्ला अब ऐसी मिसाइल फायर कर रहा है जिसके आगे इस्राइल के टैंक तोप रगड़ते हुए नजर आ रहे हैं हेजबॉल्ला ने निखाली है तीन बहुत ही खतरनाक एंटी टैंक मिसाइल और मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर यह मिसाइल इरान से सप्लाय की जाते रही है और ऐसी मिसाइलों का हेजबॉल्ला के पास बहुत बड़ा जखीरा है हेजबॉल्ला तीन तरह कि एंठी टैंक गाइड़ेट मिसाइल इस्तिमाल कर रहा है ये है कोरनेट इसकी रेंज 5 किलो मीटर तक है ये रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका देसी वर्जन देहलाविया तयार कर चुगा है और ऐसी बहुत सी मिसाइल अब हिजबुल्ला के पास है दूसरी है बीजिम 71 टो एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइल रेंज है साढ़े तीन किलोमीटर ये अमेरिका में बनी मिसाइल है लेकिन अब इसकी नकल इरान तयार कर रहा है और उसने हिजबुल्ला को सप्लाई की है तीसरी है 85 कॉंकोर्स रेंज चार किलोमीटर ये भी रूस ने बनाई है और अब इरान में ये तोसान नाम से तयार की जाती है तीनों मिसाइल बहुत ही घातक है और जिस तरह से इन्होंने इसरेल के अक्टे उड़ाए है उससे ये बात साबित हो जाती है है जब लाक दाबा की उसका हर हमला इसरेल को मुफू जबाब है हीदना फिल एएम इल्गल मादिया मोज जड़ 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 तेह जड़ाएदाएदाएदाना ने तिन याहू मिन गलेंट बातिजाह लुबनान कुल मिलाकर ये बात साफ है कि अब हिजबुल्ला तीन सो अठावन मौद के साथ इसरेल पर हमला कर रहा है दगशन लेबनन और उत्तरी इसरेल के बीड जो बोर्डर है वहां तनाव बहुत ज्यादा है कब कहां बम फटेगा कहां धमाका होगा ये या तो हिजबुल्ला जानता है या फिर इसरेल की सेना वैसे यहां के लोगों को भी पता है कि बहुत जल्दी युद्ध का एपी सेंटर गाजा से निकल कर लेबनन तक पहुंच सकता है यहां तैनाथ संयुक्त राश्र की सेनाएं भी अलर्ट मोड पर हैं लगातार पेट्रोलिंग हो रही है इसरेल की सेना ने अपना गूला बारूट तैयार रखा हुआ है तोपों से जो गूले फायर किये जाएं वो पहले से ही रेडी मोड में रखे गए हैं इसरेल की रिजर्फ पोर्ट भी आस पास के इलाखों में तैनाथ है हाला 2006 के बाद जैसे बनते हुए नजर आ रहे है और अब हिजबुला के हमलों के बाद सब की नजर इरान पर है